आज बनाएंगे आउला पूरी इस पूरी को बना करके आप आउला नोमी पर भुग लगा कर प्रसाद रूप में बांट सकते हैं इस पूरी को बनाना बहुत ही आसान है जटपड बनकर तयार हो जाती है तो आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिएगा हमें आउला लेना है इन आउलों को उबाल लेना है तभी इनकी गुठलिया अच्छे से निकल पाएंगी तो मैंने ये 6-7 आउले लिये है और इन्हें उबाल करके तयार कर लिया है अब एक फौक की मदद से इनकी गुठलियों को निकालेंगे वैसे तो हम कच्छे आउले को भी कद्दुकस करके पूडियां तयार कर सकते हैं पर आउले का कसेलपन पूडियों में आ जाएगा इससे पूडिय का टेस्ट थोड़ा सा चेंज हो जाएगा और टेस्टी नहीं बन पाएंगी इसलिए हमने आउले को उबाला है अब आउले की ना एक एक करके सारी गुठलियों को नेकाल लेंगे तो आप देख सकते हैं फौड के मदद से कितने आसानी से हमने इन गुठलियों को नेकाल लिया है उबले हुए आउले के गुठियाना हाथ से दबाने पर भी आसानी से नेकल जाती है और ये आउला पूरी मेंने प्रसाद के लिए बनाया है जिस तरीके से कार्तिक के महिने में आउले दीबदान का महत्र है उसी प्रकार हम आउले से बनी किसी भी रेसिपी को तयार करके भगवान को भोग लगा सकते हैं और प्रसाद रूप में बितरन कर सकते हैं जार में इन आउलों को एड़ करके थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे, कवर करके बड़ी असा ग्राइंड कर लेंगे ये देखिए कितना बढ़िया इसका पेष्ट बन करके तयार हो गया है पूरियों में हलकी से मिठास के लिए हमने दो छोटे चमत सुगर को एड़ कर दिया है फिर से ग्राइंड कर लेंगे, तब ये आउले के साथ अच्छे से मिक्स हो करके ग्राइंड हो जाएगी इसे एक बाउल में ट्रांसपर कर लेंगे ये देखिए कितना बढ़िया पेष्ट बन करके तयार हो गया है फिर से एक बाउल लेंगे, इसमें हमने एक कप गेहों का आटा चान करके लिया है इसमें हम किसी भी प्राकार का मिलावत नहीं करेंगे औरिजिनल गेहों के आटे से इस रेसिपी को तयार करेंगे अब ये बड़ी ऐसी खस्ता बने तो मैंने दो चमच घी को गर्म करके यहाँ पर एड़ कर दिया है थोड़ा सा नमक एड़ कर दीजिए वरना ये पूरियां फिकी लगेंगी मिक्स कर दिएंगे मुयां सिर्फ दो चमच से जादा एड़ ना करें वरना पूरियां तलते समय फटेंगी घी को हमने आटे के रभे रभे पर मिक्स करके तयार कर लिया है और ये देखिए कितने बड़ी ऐसी बैंडिंग आ रही है इसमें जो आवले का पल्प बनाया था इसे एड़ कर देंगे पहले हम थोड़ा सा एड़ करेंगे मिक्स करके चेक करेंगे वरना डो हमारा गीला हो जाएगा आप इंडियान किचिन क्वीन में आवला जेम या आवला अचार की बहुती बहतरी रेशिपी देख सकते हैं लिंक आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा और मैंने जितना भी आवला पल्फ बनाया था सारा एड़ करके ये बड़ी असा डो बना करके तयार कर लिया है ये देखिए हम इसे मसल करके अच्छी से तयार करेंगे और कुछ दिर सैट होने के लिए ढख करके रख देंगे अब हम चासनी बना कर तयार करेंगे चासनी बनाने के लिए एक बरतन को लेंगे मैंने जिस कप से आता लिया था उसी कप से आधा कप सुगर और उसे आधा मैंने पानी को एड़ कर दिया है गास की फ्लेम को मेडियम करके चमब से हिला देंगे गास की फ्लेम लोग करके इसे कुछ देर छोड़ देंगे तो सुगर अपने आप में पिगल जाएगी इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने एक इलाजी को तोड़ करके एड़ कर दिया है आपको अभी essence यूज कर सकते हैं ये देखिए चासनी भी बनकर विल्कुल तयार हो चुकी है हमें दो तार की चासनी बनाना है ताकि पूरे की ऊपर अच्छे से कोड़ हो सके चेक करेंगे तो उंगलियों में ऐसे तार बनेगा चमब से गिरांगे तो ये एक तार से गिरेगी अब ये परफेक्ट है गैस की फ्लेम को ओफ कर देते हैं ताकि ठंडी हो जाएगी अब हमारा डो भी complete है इसे दो भागों में डिबाइट कर लेंगे चकले पर हम घी लगा करके complete करेंगे ताकि रोटी चिपकेगी नहीं लोई बना करके बेलना start करेंगे तो ये हमने रोटी बना कर तयार कर लिया है इस रोटी की मोटाई कुछ इस प्रकार से रखना है इसे plate में उठा लेंगे दूसरी रोटी भी इसी प्रकार बेल कर तयार करेंगे इसके उपर हमने जो गीपिक लाए थे ना उसे पूरा spread कर देंगे अच्छी से लगाएंगे सबी ओर से और फिर दूसरी रोटी जो हमने बनाई थी इसके उपर से add कर देंगे इसे थोड़ा सा बेल लेंगे ताकि ये चेपक जाए हमें ये रोटी कुछ इस तरीके से बेल लेना है ताकि पूरिया परफेक्ट बन पाए फौक की मदर से निसान बना देंगे ताकि ये बहुत जादा ना भूले अब हमने पूरिय का परफेक्ट सेफ देने के लिए एक छोटी गलास का इस्तमाल किया है तो आप देख सकते हैं कि उतनी बड़ी रोटी से छे पूरियां बन करके तयार हो चुकी है अब जो एश्रा आटा है ना उसे निकाल लेंगे और उससे भी हम पूरियां बना करके तयार करेंगे तो इन्हें हम प्लेट में उठा लेते हैं एक का पाटा और थोड़े से आवले से बारह से चबदा पूरियां बना कर हमने तयार कर लिया है अब इन्हें शेक लेते हैं इन्हें हम घी में भी तल सकते हैं या फिर ओईल में भी तल सकते हैं हमने ओईल को हाई फिल्म में गरम कर लिया है इसके बाद गैस की फिल्म को मेडियम कर दिया है तो पूरिया बढ़िया सी सिखने लगी है पूरियों को तलते सम्में इस बात का जरूर ध्यान रखना है कि ऑल गरम होना चाहिए भले ही थोड़ा सिखने के बाद गैस की फ्लिम को मीडियम कर सकती है तो हमने इन्हें पलट दिया है पूरियों में बढ़िया सा कलर नहीं आया है थोड़ा सा लाइट कलर है अभी इन्हें और सेखना है तो हमने फिर से पलट दिया है अब गैस की फ्लिम को मीडियम कर दिया है दो मिलेट और सेखना है तब इनका बढ़िया सा कलर आ जाएगा ये परफेक्ट पूरिया है, इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे बाकी जो बची हुई पूरिया है, सेम इसी प्रोसेस सेख कर तयार करेंगे तो हमने इन्हें भी एड़ कर दिया है, इन्हें भी तल कर निकाल लेंगे तो हमने सबी पूरिया तल लिया है चासनी भी थन्डी हो करके गाड़ी हो चुकी है हम एक-एक पूरी लेंगे, चासनी में कोट करते जाएंगे और आश्टर चासनी को वहीं निकाल देंगे, पूरी को उठाएंगे, प्लेट में निकाल देंगे पूरियां बहुत ही खस्ता हैं और सौफ्ट भी हैं अभी एक साथ सारी आड़ करेंगे तो यह तूट जाएंगी इसलिए हमने एक एक करके ही इन पूरियों को एड़ करके सुगर सिरब में कोट कर दिया है अभी पूरी चासनी को अच्छे तरीके से सोक कर लें इसी के बाद ह कि यह पूरी परफेक्ट तयार हो जाएंगी आपको यह रेसिपी पसंद आई है तो लाइक का बटन दबा करके इंडियन किचिन कुईन को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलेगा फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ